Hello friend, education job update YouTube channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है, अगले छः माह होंगे 6020 राजस्व कर्मी की बहाली। और राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने कहा कि राज्य के कैबिनेट और राजस्व कर्मी की कमी होने के लिए इस माह आपको दूर जाएगी की जाएगी, दूर हो जाएगी। सोलह सौ सड़सठ अमीनों की बहाली का आपितान बिहार प्रयुक्त आप लोग को यह काफ़ी बड़ी अपडेट के तौर पे आप देख रहे हैं। यह सारा अपडेट को दिया जा रहा है। जैसे कि आप सभी को पता है कि राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने कहा कि राज्य में अमीनों और राजस्व कर्मी की कमी अपने छः माह में, अगले छः माह में दूर हो जाएगी। सोलह सौ सड़सठ अमीनों की प्रक्रिया जल्द ही की जाएगी और अदर अमीनों की बहाली हो जाएगी, जबकि तैंतालीस सौ तिरपन राजस्व कर्मचारियों की बहाली छः महीने में हो जाएगी। इस तरह छः महीने में सात सौ बीस राजस्व कर्मी की बहाली होंगी। क्योंकि आप जानते हैं, मैं हमेशा आप लोगों के लिए new update, new video, new जानकारी लेके आता हूं, ताकि आपको हमेशा इस वीडियो और इस education job update YouTube channel के माध्यम से सही सटीक जानकारी मिलता रहे। क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों के लिए तत्पर और तैयार रहता हूं। लेकिन आप लोग को यहाँ पे कहा गया, मंत्री मंत्री गुरुवार को कहा कि जिसका अन्वय हुए हैं उसके लिए विवाद बिहार सरकार की ओर से ऊपर दे रहे हैं। उसके जवाब में बारह सौ इकसठ करोड़ तिहत्तर लाख का विभाग का बजट पारित हो गया है। इससे पहले कुमार ने कहा कि आप लोगों के लिए विशेष तौर पे 215 स्पेशल सर्वे असिस्टेंट्स और सेटलमेंट ऑफिसर तीन सौ उनचालीस विशेष आपको सर्वे क्लर्क और तीन सौ उन्नीस विशेष सर्वे आप लोग को दिया गया यहाँ पे। लेकिन सत्रह ग्यारह सौ अठहत्तर स्पेशल अमीन पद पर संविदा के आधारित नियुक्ति हो जाएगी। अब आ, हालात लगभग नौ इक्यानवे दशमलव छः लाख जमाबंदी को त्रुटियों को में सुधार गया है। दाखिल खारिज की प्रक्रिया ऑनलाइन होने से वित्त वर्ष 2019-20 में लगभग इक्कीस लाख आवेदन प्राप्त हुए। इसके बदले आप लोगों को 21 लाख आवेदन प्राप्त हुए, जिसमें 13 लाख आवेदन ही मिलते हैं। अब तक पचास लाख उनहत्तर उनसठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस आवेदन प्राप्त हुए। इसमें सैंतीस लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ आवेदन का वित्तीय किया गया है। अठहत्तर दशमलव सैंतीस फीसदी हो चुका है, तय किया गया है। अंचल स्तर पर यह प्रमाण पत्र देने की नई परिपाटी शुरू की जा चुकी रही है। दो मार्च तक निन्यानवे लाख से लगभग ऊपर पहुंच जाएगा। सदन को गुमराह किया जा रहा है। तेजस्वी यादव ने इस शास्त्र सूरत को कहा कि राजस्व विभाग के अन्य व्यवसाय की सरकारी की ओर से व्यवसाय रखे जाने के दौरान इस सारी प्रक्रिया को आप ज़रूर देखें और काफ़ी जो आपको निराश और हताश आप लोगों के लिए एक योजना बना हुआ है सोलह सौ सड़सठ अमीनों की, जो आपकी पूरी किया जाना था लेकिन अभी तक हुआ नहीं। ये आप कहाँ जानते हैं? ये आप सुनते हैं, पेपर के माध्यम से देखते, पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं, लेकिन उस वैकेंसी की चर्चा कहीं करता है कि वैकेंसी निकाला जाए, उसके लिए आवेदन शुरू किया जाए। बहुत ऐसा वैकेंसी है जो पेपर के माध्यम से, न्यूज़ के माध्यम से आ जाता है और बाकी उस प्रक्रिया पेपर में ही सीमित की रह जाता है। उस चीज़ को सरकार ऊपर दिखाने का कोई काम ही नहीं करता। जब तक ऊपर लाएगा नहीं, जब तक उसका आवेदन शुरू कराएगा नहीं, तब तक स्टूडेंट कैसे जानेगा और कैसे उस चीज़ को उसे नौकरी पाने के लिए मिलेगा, मेहनत कैसे करेगा। अगले छः माह तक में आप लोग को ये सारा प्रक्रिया होने वाला है। तो ज़रूर आप education job update YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हमेशा मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। मैं आप लोगों से विदा चाहता हूँ, मिलता अगले।